नमस्कार, मैं हूं नीरज पटेल और आप देख रहे हैं नेशनल जनमत। नेशनल जनमत के दर्शकों के सामने आज का हमारा मुद्दा है उत्तर प्रदेश में मुख्य सचिव अनूप चंद्र पांडे की नियुक्ति। मुख्य सचिव अनूप चंद्र पांडे उन्नीस सौ चौरासी बैच के आईएएस ऑफिसर हैं। उनको मुख्य सचिव के पद पर नियुक्त किया गया है। तो उनकी नियुक्ति पर सवाल इसलिए उठ रहे हैं क्योंकि अपने से वरिष्ठ चौदह अफसरों को दरकिनार कर या सुपरसीड कर जिसको कहते हैं, वो मुख्य सचिव की कुर्सी तक पहुंचने में कामयाब रहे हैं। तो सवाल इसलिए भी उठ रहे हैं कि ये भारतीय जनता पार्टी की सरकार इससे पहले समाजवादी पार्टी की सरकार पर लगातार जातिवादी होने का आरोप लगाती रही है और ये कहती रही है कि वो अपने मनपसंद ऑफिसरों को नियुक्त करने के लिए तमाम सारे वरिष्ठों को दरकिनार कर देती है। तो अब ये देखिए कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने अनूप चंद्र पांडे को मुख्य सचिव बनाने के लिए किन किन अधिकारियों को दरकिनार किया है। तो मैं बताता हूँ, उन्नीस सौ बयासी बैच के पांच officer Pravir Kumar, J S Deepak, Deepak Singhal, Avinash Kumar Srivastava, Chandra Prakash दलित समाज से आते हैं और ऐसा कहा जा रहा था कि चंद्र प्रकाश को इस बार मुख्य सचिव इसलिए बनाया जाएगा कि सरकार अपनी छवि सुधारना चाहती है और इस चीज़ को दरकिनार करना चाहती है कि ये समाज ठाकुरवाद और ब्राह्मणवाद को पाल पोस रही है। मुझसे एक भारतीय जनता पार्टी के नेता ने कुछ दिन पूर्व कहा था कि चंद्र प्रकाश इस बार मुख्य सचिव हो सकते हैं। उस समय भी मैंने ये कहा था कि सरकार का जो मूल एजेंडा है, मूल स्वभाव है, मुझे तो ये बात दूर की कौड़ी नज़र आती है। और जब ये बात सही साबित हो गई तो जब मुख्य सचिव की नियुक्ति हुई तो मेरी बात बिल्कुल सही साबित भी हुई। अब उन्नीस सौ तिरासी बैच में मैं बताता हूँ, राजीव कपूर, राहुल प्रसाद भटनागर, राज प्रताप सिंह, चंचल कुमार तिवारी और संजीव सरन, इन पांच ऑफिसर को सुपरसीड किया गया है। उन्नीस सौ चौरासी बैच में डॉक्टर ललित वर्मा, अनंत कुमार सिंह, अर, कुमार अरविंद सिंह देव और दुर्गा शंकर मिश्रा, इन चार लोगों को दरकिनार किया गया है। इनमें से पांच ऑफिसर ऐसे हैं पूरे में से जो केंद्र की केंद्रीय प्रतिनियुक्ति पर हैं, उनको छोड़ दिया जाए। दो ऑफिसर ऐसे हैं, दीपक सिंघल और राजीव भटनागर, राहुल प्रसाद भटनागर, जिन लोगों को समाजवादी पार्टी की सरकार में मुख्य सचिव बना दिया गया था, उन लोगों को भी अगर छोड़ दिया जाए तो शायद ये कोई बताने में सक्षम नहीं होगा कि उन्नीस सौ बयासी बैच के आईएएस ऑफिसर चंद्र प्रकाश को केवल और केवल दलित होने की सजा मिली है क्या? हम पुख्ता तौर पे नहीं कह सकते, लेकिन सरकार का जिस तरीके का ट्रांसफर पोस्टिंग में खेल चल रहा है, आप खुद देख सकते हैं कि समाजवादी पार्टी सरकार पर जिस तरह से आरोप लगते थे कि उसने थानों पर यादववाद, यादव लोगों को थानाध्यक्ष बना दिया है, आप इस सरकार में हमारी बात पे भरोसा मत करिए। जिस भी जिले के आप निवासी हैं उस जिले में थानों की लिस्ट बनाइए और उसमें देखिए कि कितने थानाध्यक्ष के पदों पर, इंस्पेक्टर के पदों पर कौन लोग बैठे हुए हैं। तो आप यकीन मानेंगे कि अधिकारियों से लेकर एसपीडीएम से लेकर अन्य प्रमुख पदों पर सीओ वगैरह से लेकर आप जब थानाध्यक्ष तक आएंगे तो आप देखेंगे ठाकुर, ठाकुर जाति के अधिकारियों और ब्राह्मण जाति के अधिकारियों की वहां पर भरमार मिलेगी। इस वीडियो के माध्यम से हम सिर्फ ये दिखाना आपको चाहते थे कि सरकार कोई भी हो, वो अपने पसंद के लोगों को अपने जाति के लोगों को प्रमुख पदों पर बैठालना ही चाहती है। इससे पहले देखिए समाजवादी पार्टी की सरकार थी, उसने जब दीपक सिंघल को उन्नीस सौ बयासी बैच के आईएएस ऑफिसर को मुख्य सचिव बनाया था, उस पर भी सवाल उठे। हालांकि वो ढाई महीने ही रहे, अखिलेश यादव ने उनको हटा दिया। राहुल भटनागर को इसके बाद मुख्य सचिव बनाया, तब उन पर फिर आरोप लगे, तिरासी बैच के थे और छह सात आईएएस officers को उन्होंने सुपरसीड किया था। इसके अलावा जावेद अहमद को जब डीजीपी बनाया था अखिलेश यादव सरकार ने, तो पंद्रह सीनियर आईपीएस ऑफिसर को उन्होंने सुपरसीड किया था। उसी तरीके से जगमोहन यादव को जब डीजीपी बनाया था तो आठ आईपीएस officers को सुपरसीड किया गया था। ओपी सिंह, ओम प्रकाश सिंह जो वर्तमान में डीजीपी हैं, उनको सीआईएसएफ में डीजी के पद पर थे, केंद्रीय प्रतिनियुक्ति से बुलाकर जब डीजीपी बनाया गया उत्तर प्रदेश का, तो बहुत खामोशी से बनाया गया, लास्ट तक उनका नाम ओपन नहीं किया गया। उनको भी चार सीनियर officers जो वर्तमान में आईपीएस हैं, प्रवीण सिंह, डॉक्टर सूर्य कुमार, राजीव राय भटनागर और गोपाल गुप्ता, इन चारों अधिकारियों को दरकिनार करते हुए, सुपरसीड करते हुए ओपी सिंह को नियुक्त किया गया था, क्योंकि ऐसा कहा जा रहा था कि ये गृह मंत्री राजनाथ सिंह और सीएम के स्वजाति हैं, इसलिए इनको ये प्रमुख पद दिया जा रहा है। अब नेशनल जनमत की देखिए सलाह सिर्फ ये है इस वीडियो के माध्यम से कि अगर आप सत्ता के करीबी हैं, आप बीजेपी से डायरेक्ट लाभ ले रहे हैं, बसपा से डायरेक्ट लाभ ले रहे हैं, सपा से लाभ ले रहे हैं, तो अलग बात है, आप सरकारों की चरण वंदना भी करें और सरकारों के हित में भी बोलें और मुद्दों से भटकाने की कोशिश भी करें। लेकिन अगर आप सरकारों से डायरेक्ट लाभान्वित नहीं है, हमारे आप, हमारे जैसे आप न्यूट्रल और सामान्य तरह के लोग हैं जिनको किसी भी सरकार में बहुत ज़्यादा लाभ लेने, लाभ मिलने की संभावना नहीं होती है, तो आपसे मेरी अपील यही है कि आप न्यूट्रल रहें, सरकार के जातिवाद पर, कोई भी सरकार हो उसके जातिवाद पर सवाल उठाते रहें, अपने वास्तविक मुद्दों पर फोकस करें। जब आप खुद कहते हैं कि आपका का प्रधानमंत्री अभी तक का सबसे सशक्त प्रधानमंत्री है, गृह मंत्री आपके पास राजनाथ सिंह हैं, राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार भी आपके पास इतने मजबूत हैं जिनको आप जेम्स बॉन्ड की तुलना कर देते हैं कभी-कभी अतिशयोक्ति के कारण, तो फिर भारत कश्मीर, भारत में कश्मीर, भारत चीन, भारत पाकिस्तान के मुद्दे उनके हवाले छोड़ देने चाहिए और यकीन मानना चाहिए कि सरकार, हमारे पास एक मजबूत सरकार है, वो इन सब मुद्दों पर हल कर लेगी। आपको अपने घर के मुद्दे, अपने बच्चों की पढ़ाई के मुद्दे, फीस के मुद्दे, उनकी किताबों के मुद्दे, पेट्रोल डीजल के मुद्दे, घर की रसोई के महंग, रसोई के दामों के महंग, दाम बढ़ने के मुद्दे, इन पर फोकस करना चाहिए। तभी सच्चे अर्थों में किसी भी सरकार के सही काम की आप एक रूपरेखा बना पाएंगे और ये मान पाएंगे कि कौन सी सरकार ठीक से काम कर, कर पा रही है या नहीं। यही इस वीडियो के माध्यम से हमारी आपसे अपील थी। आप सजग रहिए, जागरूक रहिए और हमारे इस कथन को क्रॉस चेक भी करिए और देखते रहिए नेशनल जनमत। धन्यवाद।
दोस्तों, अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और उस बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें, जिससे जो मेरे न्यू वीडियो हैं वो आप।